राधी राधी दोस्तों जब भी हम श्री कृष्णे का नाम लेते हैं तो सबसे पहले जो चीज हमें यादा दिये वो है श्री कृष्णे की मासुरी वो उनका सुन्दर मोरपंग जो किसी का भी मन मोले ये मोरपंग ही श्री कृष्णे को पूरे संसार में सबसे मनमोक और सुन्दर बनाता है श्री कृष्णे की पहचान है ये मोरपंग और उनका ये रूप और ये अवतार मोरपंग के बिना अधूरा सा लगता है चाहे प्रेम राधारानी का या मीरा का श्री कृष्णे के इस म मोरपंग के प्रती प्रेम के बीछे एक कथा हमें देखने को मिलती है कि एक बार श्री कृष्ण अपने मित्रों के साथ जंगल में सो रहे थे तभी श्री कृष्ण की आँखे खुली और उन्होंने देखा कि आसपस मौसम बेहद अच्छा है मां उन्होंने बांसुरी बजान शुरू कर दिया जिसकी धुन सुनकर सारे पशुपक्षी मोर सहित नाचने लगे जब संगीत खत्म हुआ ता मोरों के राजा श्री कृष्ण के पास गए और उन्होंने अपने पंख तोड़कर जमीन पर रख दिये इसे उन्होंने श्री कृष्ण को दक्षिना के रूप म भी उजागर करता है जैसे मोरपंग में सभी धरके रंग पाये जाते हैं जिनके माध्यम से श्री कृष्ण ये हमें दर्शाते हैं कि हमारे जीवन का भी ऐसे ही अनेक रंगों से भरा होना स्वभाविक है कुछ दुख के रंग और कुछ सुख के रंग जीवन में सुख आफ से दिखना चाहिए और यही बात वो श्रीमत बगवत गीता में भी कहते हैं कि शत्रों और मित्रों को एक समान कैसे दिखें वैसे ही जैसे हमारे श्री कृष्ण ने किया उनके साथ सदैव रहने वाले बलदाव हम सब जानते हैं कि वो शेशना के अवतार थे और नाग करने की एक और कहानी है जो त्रेता युक से जुड़ती है जब श्री राम और माता सीता बनवास के दोरान लक्ष्मन जी के साथ घूमने निकले और मोरों के एक समूने आकर उनका रास्ता भक्ती भावना के कारण साफ किया उससे श्री राम बेहत प्रसन हुए श्री राम उनकी भक्ति और समर्पंट से प्रसन होकर उन्हें ये वर दिया कि अब जब वो श्री कृष्ण की रूप में अगले बार जन्म लेंगे तो वो मोर के पंखों को अपने सिर पर धारन करेंगे इसके इलावा दोस्तों मोर एक ऐसा प्राणी है जो आजीवन ब्रहम चरे का प पंच नहीं होता उसे इश्वर अपने मस्तक पर धारन कर देया है ये सूचित करता है श्री कृष्ण का मोर पंख कहीं कहीं ये वर्णन भी देखने को मिलता है कि राधारानी के घर काफी मोर हुआ करते थे और वो उन्हें नचाती भी थी एक बार मोर ऐसे ही काफी मनमस्त ह होकर हमारी राधारानी के आगे नाच रहे थे तभी मार श्री कृष्ण आए और वो भी मोरों की बीच नाचने लगे तभी मोर का एक पंख नीचे गिर गया डिसे श्री कृष्ण ने चट से उठा कर अपनी राधारानी के प्रेम का प्रतीक समझते क्लब अपने सिर पर लगा लिया इसके इलावा दोस्तों श्री कृष्ण के मोर पंक धानन करने के पीछे की एक सबसे ज्यादा प्रसिद कहानी है जो कहानी बताती है कि एक बार एक मोर था जो श्री कृष्ण की बेहद कृपा प्राप्त करना चाहता था वो रोज श्री कृष्ण के लिए सुन्दर गायन और नाचना किया करता था पर श्री कृष्ण उसकी ओर ध्यान ही नहीं दे रहे थे तबी एक मैना ने उस मोर को ये कहा कि आप राधारानी के पास जाए और उनकी कृपा प्राप्त कीजे तो मोर पहुँच गया राधारानी के चडणों में और राधारानी ने मोर को प्रेम से बेहदा शिरवाद दिया और जब मोर ने प्रेम से भरकर राधारानी का गुनगान करने के वज़े से श्री कृष्ण उस मोर के द्वारा किया गया राधरानी का गुंगान और उसकी भक्ति से इतना प्रसन होते हैं कि वो उसके मोरपंग को अपने मस्दक पर धारण करने का फैसला कर ले दे हैं इस तरह दोस्तों हमें श्री कृष्ण के मोरपंग धानने से जुड़ी अनेकों सुनतर कताईं देखने को मिल जाती है दोस्तों मुझे इंस्टरग्राम पर फॉलो करना बिल्कुल ना बुले मैरी इंस्टरग्राम आइडी है अपने इंस्ट्रग्राम आईडी का लिंक वाने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और यहां आपको जानने को मिलेंगे काना के जीवन से जुड़े बेहत अद्बुत, छोड़े छोड़े तत्य और बेहत खुपसूरत कोट्स आपको कैसे लगे यह वेडियो हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको यह वेडियो पसंद आई तो से लाइक, शेर और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भुले कहना से जुड़ी सबसे खाल जानकारी को पाने के लिए मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए स्टेई हैपी एन राधी राधी